वाइडल टेबल में खुशाम दीत एक तवील साल के बाद साइंस जानों ने COVID-19 की वैक्सिन तियार की और आम अवाम तक पहुंचाने के लिए हकूंती अदारे और डॉक्टर्स सरगरम है ये वो वाइरस है जो 34 लाग से जायत जानों को निगल गया है और अभी तक 16 क्रोड से भी जायत लोग स्किल पेट में है कुछ लोग वैक्सिन को मुनासित समयते हैं लेकिन कुछ लोगों को अभी भी वैक्सिन पर खत्चात लाहक हैं तो आईए हम बताते हैं कि लोग वैक्सिन के बारे में क्या सोचते हैं मित नमर एक तकरीबन 30 से 40 फीसद लोग ऐसे हैं जो यह समझते हैं कि वैक्सिन में बिल गेट्स की तरफ से माइक्रोचिप्स प्लांट्स किये गए हैं यह मित तब शुरू हुई जब गेट्स ने फ्यूचर में चलने वाले डिजिटल सेटिफिकेट्स की बात की उसे डिजिटल टैट्स के साथ मशाबब दी गई जब कोई वैक्सिन लगवाएगा तब इसके जिसम पे वैक्सिनिशन का टैट्स लगा दिये जाएगा लेकिन गेट्स का इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है और ना ही इस किसम की कोई टिकनोलोजी दर्याफत हुई है तो ये क्लियर है कि वैक्सिन में ऐसी कोई माइक्रोचिप्स मुझूद नहीं है दूसरी खुरफात ये है कि वैक्सिन आपको कोई-19 में मुद्दा कर देगी इसमें किसी किसम की कोई शफाफियत मुझूद नहीं है वैक्सिन से किसी भी किसम का कोई खत्रा लाइक नहीं है जिससे आम इंसान कोई-19 से मतासिर हो मित नमर 3 टोना वारिस आपके डियाने को तबदील या दुबारा रिराइट कर सकती है जो वैक्सिन आम तोर पर टलाई जा रही है इसमें RNA होता है जिसे हम mRNA भी कहते है DNA को mRNA बनाने के लिए इस्वाल किया जाता है और mRNA से हम प्रोटीन्स बनाते हैं ये प्रोटीन्स ही होती है जो मुकलिफ सम्तों की तरफ जाती है लेकिन mRNA वापिस नहीं जाता और आपके DNA को अफेक्ट नहीं करता इनफेक्ट जो mRNA आपकी वैक्सिन में होता है और नीकलिस तक नहीं जाता जहां आपका DNA स्टोर होता है इसी के साथ सथ mRNA आपकी बोडी में स्पाइक परोटीन्स बनाते हैं आपका immune system react करता है और anti-bodies बनाता है ये reaction स्पाइक परोटीन्स के साथ होता है जो के corona virus का हिसा है तो अगर ये सब real virus के साथ मकाबला करते हैं तो आप बिमार नहीं होंगे मित नमबर 4 वैक्सिन हमें बिमार करतेगी इस बात में कुछ सचाई मुझूद है खुद का और दूसरों का ख्यार रखें